सुनो बच्चों, तुम लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ। एक गाँव में एक औरत रहती थी। असल में वो एक डाइन थी। उसकी घर के सामने से जाने वाली हर बच्चे को वो कबूतर बना के रखती थी। एक रोज जेनिफा नाम की एक छोटी सी बच्ची उसकी घर के सामने से जा रही थी। तभी उसने उसको देखा और उसको पुकारा।
जेनिफर, ओ जेनिफर, कहाँ जा रहे हो तुम?
मैं तुमसे क्यों बात करूँ? मैं तुम्हें जानती भी नहीं हूँ, मैं तुम्हें पहचानती भी नहीं हूँ।
मैं तुम्हें भी जानती हूँ, तुम्हारे पिताजी को भी जानती हूँ।
सच में तुम पहचानती हो?
हाँ पहचानती हूँ, अब तुम मेरे घर के अंदर आ जाओ।
जब जेनिफा ने उसकी घर के अंदर गया,
हाँ, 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 मैं डायन हूँ और मैं तुम्हें कबूतर बना के मेरे पास कैद करके रखूँगी। हा, हा, हा।
जब जेनिफा पूरा दिन घर नहीं लौटा, तब उसकी माँ उसको ढूँढने के लिए निकल पड़ा।
जेनिफर, कहाँ हो तुम? जेनिफर, कहाँ हो तुम?
इस बात को उस गाँव की एक बूढ़ा आदमी सुना और सुनने के बाद वो समझ गया कौन जेनिफा को कैद करके रखा है। तभी उसी ने जेनिफा की माँ को उस डाइन के बारे में बताया और वहाँ जाके ढूँढने के लिए बोला। तब जेनिफा की माँ ने वहाँ पर गया और एक छोरा उस डाइन के अंदर घुसा दिया।
तुमने क्या कर दिया? मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं, मैं वापस जरूर आऊँगी।
और तभी जेनिफा की माँ जेनिफा को लेकर अपनी गाँव की तरफ चले आए। तो बच्चों, इस कहानी से तुम लोगों को क्या सीखने को मिला है? अगर कोई अनजान आदमी राह चलते तुम लोगों को पुकारे तो फिर वह जाना नहीं चाहिए, क्योंकि वह जाने से हमेशा खतरा होने की संभावनाएं रहती है।